हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं IMPORTANT LAKES OF INDIA, आपके INDIAN GEOGRAPHY का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको सिर्फ इस jkssb के एग्जाम में मदद नहीं करेगा बल्कि आने वाले बड़े से कंपिटेटिव एग्जाम में भी बहुत ज्यादा मदद करेगा। आप सभी को होता है रिसेंटली अब हमने INDIAN GEOGRAPHY में इंडियन रिवर्स के बारे में पढ़ा था, फिर उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े थे। ये जो आपकी पीडीएफ आप देख सकते हो ये हमने आपको TELEGRAM पे प्रोवाइड कर दी थी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, या आप सर्च कर सकते हैं I.G. CLASSES, आप उधर से ज्वाइन कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमने इंपॉर्टेंट रिवर्स के बारे में पढ़ा था, उसके पॉइंट्स पढ़े थे जो आपको वेरियस एग्जाम में आए हैं। अभी हम आने वाले टाइम में इसके ऊपर एक प्रॉपर MCQ लेके आएंगे, maximum to maximum question solve करेंगे, आपको अपने आप पता चलेगा कि लेक्स और रिवर्स के किस तरह के क्वेश्चंस उसमें आते हैं। आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। उसके बाद अब हम करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट लेक। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो भी इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो जिन्होंने हमारे पहले के जीके लेक्चर नहीं देखे हुए, ऊपर आपको आई बटन में एक प्रॉपर प्लेलिस्ट प्रोवाइडेड है, आप उसे जरूर देख लीजिए, आपको उधर से पता चल जाएगा कि अभी तक हमने कौन कौन से टॉपिक पढ़े। तो आज हम करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट लेक्स। तो पढ़ने से पहले हमें बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, तभी हम आगे पढ़ सकते हैं। मैं पढ़ाते रहूंगा, आपको समझ नहीं आएगा। तो क्या है व्हाट इज लेक, लेक है क्या? स्टूडेंट कह देते हैं sir it is a water body. हाँ वो तो है, वो तो पॉन्ड भी है, वो तो ओशन भी है, वो तो स्ट्रीम भी है, सब कुछ वाटर बॉडीज ही है। लेकिन लेक की अलग खासियत क्या है वो आ जाता है। A lake is an area filled with water localized in a basin surrounded by land apart from any river or other outlet that serves to feed or drain the lake. अब जो लेक है वो क्या होता है, या तो रिवर से सेपरेट हुई होगी या तो ओशन के साथ सेपरेट हुई होगी, अलग से साइड पे गड्ढा टाइप बन जाता है, उधर पानी जब इकट्ठा हो जाता है तो हम उसे कह सकते हैं इट इज ए लेक। ठीक है, फिर आगे बात आती है इट्स टाइप। टाइप ऐसे बड़ी ज्यादा है, डिफरेंट डिफरेंट लोग आए, उन्होंने अपनी अपनी टाइप दी कि लेक को इस हिसाब से बांटो, इस हिसाब से बांटो एंड दिस एंड दिस। तो मैंने लेक की टाइप्स नहीं है ये, आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट टर्म्स जो आपको आगे जो वीडियो में बहुत ज्यादा मदद करेगी, आपको ये इंपॉर्टेंट टर्म्स पता होनी चाहिए। तो क्या है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, इसकी पहली टाइप आ जाती है फ्रेश वाटर लेक, मतलब मीठे पानी की झीलें। हमें पता होनी चाहिए, हम आगे मैंने हर एक लेक को स्पेसिफाई किया कि वो फ्रेश वाटर लेक है कि सॉल्ट वाटर लेक है कि ब्रैकिश वाटर लेक है। ठीक है, वो चीज आपको पता होनी चाहिए, वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है वुलर लेक कौन सी लेक है, fresh water, salt water, brackish water की नन ऑफ दीज। तो आपको उधर से वो ऑप्शन पता होना चाहिए। तो फ्रेश वाटर लेक होता है मीठे पानी की झीलें। बाद में आता है सलाइन लेक। ठीक है, तो सलाइन लेक क्या है? सॉल्ट वाटर लेक, ठीक है, नमकीन पानी की जो लेक होगी उसे हम सॉल्ट वाटर या सलाइन लेक बोलेंगे। बाद में आता है ग्लेशियर लेक। ग्लेशियर लेक क्या है? ग्लेशियर लेक आपने याद रखनी है जो जिसका सोर्स ग्लेशियर्स होंगे। और आपको पता है ग्लेशियर्स इंडिया में कहां पाए जाएंगे? सर ग्लेशियर्स हमारे हिमालयन रीजन में पाए जाएंगे, या आप कह सकते हो नॉर्थ ईस्ट रीजन में पाए जाएंगे। तो मैक्सिमम ग्लेशियर लेक्स जो है आपसे उधर पूछा जा सकता है, तो वो नॉर्थ ईस्ट एरिया में पाई जाएंगी। नेक्स्ट आपकी लेक की टाइप आती है दैट इज क्रेटर लेक, ठीक है, क्या आती है? Crater lake. क्रेटर लेक आपकी होती है, आप इसे ज्वालामुखी लेक भी कह सकते हो। क्रेटर लेक में क्या होता है, जब वॉल्केनिक एरप्शन होता है उसके कारण, एरप्शन होने के कारण कई जगह पे गड्ढे टाइप बन गए होंगे, तो उसके कारण जो लेक का उत्पादन हुआ हम उसे बोलेंगे क्रेटर लेक। नेक्स्ट आती है आपकी आती है आर्टिफिशियल लेक, ठीक है। आर्टिफिशियल लेक क्या है? आर्टिफिशियल मतलब, आर्टिफिशियल का मतलब होता है ज्योग्राफी में आर्टिफिशियल का मतलब होता है मैन मेड, जो इंसान के द्वारा बनाई गई लेक है, नेचुरल नहीं है। आर्टिफिशियल का उल्टा क्या हो गया? नेचुरल। तो जो इंसान ने बनाई है उसे हम बोलेंगे आर्टिफिशियल लेक, ठीक है, उसे हम क्या बोलेंगे? आर्टिफिशियल लेक। अब आपने इसमें जो मेन चीज याद रखनी है, आपसे उधर पूछा जा सकता है which of the following is not a artificial lake, तो आपने उधर से करेक्ट ऑप्शन कैसे चुनना है। देखो जितनी भी आर्टिफिशियल लेक होती है ना, वो मैक्सिमम मैं कहूंगा आर डैम्स। डैम्स से भी आप कहते हो लेक की ही प्रोड्यूस होता है। जो डैम्स का प-, पानी स्टोर किया जाता है तो आप उसे बोल सकते हो कि ड-, वो लेक से बनाती है। जैसे हीराकुड डैम, तो उसे हीराकुड लेक भी बोला जाता है, ये भी आप याद रखिए। जो उस डैम के द्वारा लेक बनाई जाती है तो उसे हम हीराकुड लेक बोले जाते हैं, तो वो आपकी गिनी जाएगी आर्टिफिशियल लेक। नेक्स्ट आपका आता है ब्रैकिश लेक, ठीक है, या ब्रैकिश वाटर आप कह सकते हो। ब्रैकिश वाटर क्या होता है, आपको इसका मीनिंग पता होना चाहिए, ठीक है। ब्रैकिश का मतलब होता है salty water, salty water but not as much as sea water. Sea water का पानी बड़ा ज्यादा खारा होता है, बड़ा ज्यादा नमकीन होता है, लेकिन जो ब्रैकिश वाटर होता है उसमें क्या होता है, थोड़ा सा फ्रेश वाटर भी मिला होगा और थोड़ा सा सॉल्ट वाटर भी मिला होगा, तो इन दोनों के मिक्सचर से क्या होता है, इतना नमकीन नहीं रहता ओशन, अ, जितना ओशन का पानी नमकीन होता है, तो आप उसे कहते हैं, हम उसे बोलते हैं ब्रैकिश वाटर। नेक्स्ट टर्म जो आपको पता होनी चाहिए दैट इज लगून। तो लगून लेक कौन सी होती है? वो लेक जो ओशन से, ठीक है, ये समझ लो ओशन है, ओशन का इतना इतना एरिया आ गया, कोस्टल रीजन आ गया, वो सेपरेट की जाती है। लगून लेक कौन सी है जो सेपरेट की जाती है ओशन से with the help of some sand कह लो या रॉक कह लो, ठीक है। हल्की सी, मतलब ये जो लेक्स होती है ये आपको ज्यादातर कहां पे मिलेंगी, ज्यादातर कह रहा हूं मैं, ये आपको ज्यादातर मिलेंगी कोस्टल रीजन्स में, जहां के जिसके पास ओशन है। जैसे आप कह सकते हो कि आपकी ओडिशा वाली साइड हो गया, केरला वाली साइड हो गया, तमिलनाडु वाली साइड हो गया, तो उस साइड पे आपको ज्यादा लगून लेक्स मिलेंगी। होप कि अभी आपको बेसिक का पता चल गया होगा, जो अभी हम टर्म्स आगे यूज करने वाले हैं उसका मीनिंग पता चल गया होगा। तो अब आगे हम पढ़ते हैं IMPORTANT LAKES OF INDIA, ठीक है, जिसमें हम इंपॉर्टेंट लेक्स पढ़ेंगे। फिर लेक्स के बाद मैंने ना एक प्रॉपर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े हैं जो इस वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा। इसमें मैंने सारी लिखी है कि इंपॉर्टेंट लेक कौन सी है आपकी, मतलब हाईएस्ट लेक, आपकी लार्जेस्ट लेक, लॉन्गेस्ट लेक, आपकी salt water lake, inland lake and maximum बड़ी ज्यादा लिखी है सब कुछ इसमें जो एग्जाम में आ सकता है इंपॉर्टेंट वो सब कुछ मैंने इसमें लिखा है। तो एंड तक वीडियो को जरूर देखना। तो चलो स्टार्ट करते हैं जो हमारा बेसिक इस वीडियो में पढ़ना था। तो पहला कह रहा है वेम्बनाड लेक, ठीक है, नाड आप ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है, वेम्बनाड लेक। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक क्यों गिनी जाती है इंडिया की, मैं बता दूं, just because it is the longest lake in India. Which is the longest lake in India? Sir Vembanad lake. और ये लेक है कहां पे? सर केरला में। मैंने नीचे लिखा हुआ, टेंशन नहीं लो, आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन फिर भी आप अपने नोट्स बनाते रहिए। आगे क्या बोला है, जो आपको इसके रिलेटेड जो क्वेश्चन आता है दैट इज ये जो वेम्बनाड लेक है इसके डिफरेंट डिफरेंट नेम्स क्या है, that it has three names. Kuttanad में इसे बोला जाता है पुन्नामाड, कोची में इसे कोची लेक, लेक के नाम से जाना जाता है, और कोट्टायम में वेम्बनाडु के नाम से, ठीक है। इसके डिफरेंट तीन नाम है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। अब ऑब्वियसली बात है लॉन्गेस्ट लेक है, तो लॉन्गेस्ट लेक है तो इसकी लेंथ आप देख सकते हो 96.5 किलोमीटर, लॉन्गेस्ट मतलब लंबी, इसकी लेंथ कितनी है 96.5, अप्रॉक्स 100। बाद में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, बड़ी बार आया हुआ ये वाला क्वेश्चन, अभी मैं जी दिखा भी देता हूं क्या है ये। नेहरू ट्रॉफी बोट रेस, जिसे हम स्नेक बोट रेस भी बोलते हैं, is also held on this lake during the festival season of Onam. ठीक है, केरला में आपको पता है ओनम फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। ओनम जो है उनका एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल माना जाता है। तो उधर एक Nehru trophy boat race organise होती है और इसी लेक पे होती है। आपसे उधर एमसीक्यू पूछा जा सकता है, ये यूपीएससी के एग्जाम में आ चुका हुआ है कि जो नेहरू ट्रॉफी बोट रेस है वो कौन से लेक पे खेली जाती है? तो आपने उधर बताना है sir it is played on Vembanad lake या डन ऑन वेम्बनाड लेक। आपको मैं दिखा देता हूं, आप बड़े सारे कह रहे होंगे कि ये है कैसी रेस, ये आपने देखी होगी, बड़ी फिल्मों में देखी होगी। हाँ, एक जो बॉलीवुड की फिल्म बोलूं मेरे हिसाब से बागी, बागी फिल्म में ये रेस होते हुए दिखाया गया है, ठीक है। तो ये आप कह सकते हो ये कौन सी स्टेट में है, केरला में। नेक्स्ट आपका आता है it has a unique ecosystem. इसका जो इकोसिस्टम है बड़ा यूनिक है, क्यों? Because one half as brackish water, क्योंकि उसका आधा पानी जो है ब्रैकिश वाटर है और आधा जो है फ्रेश वाटर है, तो उसके कारण ये इसको यूनिक भी बनाती है। हमारी लॉन्गेस्ट रिवर भी है और साथ में इधर most famous Nehru trophy boat race भी खेली जाती है। आगे लिखा है इसके किनारे पर एक बर्ड सेंचुरी, तो उसका नाम क्या है? Kumarakom bird sanctuary situated on its bank. It lays right by the Arabian Sea. और आपका जब यहाँ पे अरेबियन सी है, ठीक है, आप देख सकते हो अरेबियन सी आपका, मैं थोड़ा सा इंडिया के इधर बना देता हूं, ठीक है, अरेबियन सी इधर आ गया तो आपके अरेबियन सी के बिल्कुल इसी तरफ है, ठीक है, with the narrow reef separating it from the sea, जो सी से, से एक नैरो रीफ से सेपरेट करता है, तो उस कारण, ठीक है, ये पॉइंट नोट डाउन कर लीजिए, उसी कारण हम कह सकते हैं ये जो वेम्बनाड लेक है it is a lagoon lake. Lagoon lake के बारे में मैंने आपको बताया, the these are those lakes which are separated from sea only through a sand या रॉक, थोड़ा सा ही फासले से आपकी सी, सी से थोड़ी सी दूर होती है, उन लेक्स को हम लगून लेक बोलते हैं, ठीक है, तो ये आपकी लगून लेक है। नेक्स्ट आपकी लेक आती है most important Chilika lake, Odisha, ठीक है, तो चिलिका लेक कहां पे है? ओडिशा में सर। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? गंजम एंड खरुदा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, वैसे डिस्ट्रिक्ट पूछी नहीं जाती है आपसे, लेकिन बस उधर क्या पूछा जाएगा, चिलिका लेक कौन सी स्टेट में सिचुएटेड है, तो चिलिका लेक है ओडिशा में, ठीक है। साथ में it is the second largest lagoon in the world, second largest lagoon है और फर्स्ट इन इंडिया। इंडिया में बात की जाए तो फर्स्ट है, ठीक है, इंडिया में अगर बात की जाए चिलिका लेक फर्स्ट लगून है इंडिया की, और लेकिन अगर वर्ल्ड की बात की जाए तो ये सेकंड है। बाद में लिखा है, आपको बता दूं ये एक बहुत बड़ा हब है, लार्जेस्ट विंटर हब माना जाता है माइग्रेटरी बर्ड्स, आप कह सकते हो यूरोप से भी बाकी देशों से भी बड़ी ज्यादा बर्ड्स इधर माइग्रेट करके आती है। About 160 species of bird fly in from far off places, उसके कारण इधर जो टूरिस्ट है बहुत ज्यादा अट्रैक्ट भी होता है इसी कारण, ठीक है।
बाकी आप इसकी लेंथ देख सकते हो 64.3 किलोमीटर है और इसकी टाइप कौन सी आ जाती है, ब्रैकिश। कौन सी टाइप रहेगी आपसे पूछा सकता है, which of the following is not a brackish river या which of the following is a brackish river, तो Chilika lake is a brackish river. और इंडिया की लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक कौन सी है सर? चिलिका। लार्जेस्ट की बात हो रही है, लॉन्गेस्ट की नहीं, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, लोकटक लेक, ठीक है, Loktak. Loktak lake is in the, आपको पता होना चाहिए, is in Manipur. Loktak lake आपको कहां पे मिलेगी? मणिपुर में। अब ये जो है it is the largest fresh water lake in north east India. India का जो नॉर्थ ईस्ट पोर्शन आ जाता है, आप कह सकते हो ये, अगर सॉरी अगर गलत बन गया, हमने इधर बनाया इंडिया, ठीक है, तो इस पोर्शन का, नॉर्थ ईस्ट पोर्शन का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर ये लेक है। और ये जो लोकटक है दो वर्ड से बना है, that is lok meaning stream और तक का मीनिंग है एंड। तो ये लोकटक वर्ड दो वर्ड से बना है, लोक एंड टक। लोक का मीनिंग है स्ट्रीम, तक का मीनिंग है एंड। और जो ये इसकी जो मेन खासियत चीज आपको पता होनी चाहिए, डैट आपको मैं नीचे इमेज दिखाता हूं पहले। ये आपकी लोकटक लेक है, आपको ना इधर बड़े पैचेस से मिलेंगे, ये आप पैचेस देख रहे हो, ठीक है, बड़े ये आपको लैंड टाइप दिखेगी, ग्रीन वेटलैंड्स मिलेंगी। तो उस कारण यही चीज इस रिवर को खास बनाती है, that is it is the world's only floating fresh water lake. World की अकेली इकलौती फ्लोटिंग फ्रेश वाटर लेक है कौन सी? लोकटक लेक। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको दिखाया उधर आपके जो फ्लोटिंग स्वैम्स हैं उधर, और जिसे उसे लोकल लैंग्वेज में फुमदीज बोला जाता है, आप देख सकते हो, सॉरी अगर मैं प्रोनाउंस गलत किया है, उधर लोकली जिस नाम से जानते हैं, मैंने जो मुझे प्रोनाउंसिएशन लगी तो मैंने वही बोली है, तो उधर की लोकल लैंग्वेज में उसे ये बोला जाता है। तो ये लोकटक लेक क्या है? World's only floating fresh water lake. अब उधर एक नेशनल पार्क भी है जिसका नाम है Keibul Lamjao national park. It is the only floating national park. और ऑब्वियसली बात है उधर अगर नेशनल पार्क है तो इट वो भी ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क ही है। तो आपसे पूछा जा सकता है ये जो आपकी ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है ये कौन सी लेक के बैंक्स पे है, तो वो आपका आ जाएगा लोकटक लेक, ठीक है। और इसकी लेंथ है 35 किलोमीटर।
नेक्स्ट आपका आता है Pulicat lake, another important one. Pulicat lake क्या आता है? Second largest brackish water lake. अभी हमने ऊपर पढ़ा लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक कौन सी थी? सर हमारी लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक थी चिलिका। तो सेकंड लार्जेस्ट कौन सी आ जाती है? पुलिकत। अब ये कौन सी स्टेट में है? इसमें ना थोड़ी सी लड़ाई है चक्कर में, ठीक है, लेकिन मैं बता दूं उधर मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर रहेगा आंध्र प्रदेश, क्योंकि इसका 90% मैं कहूंगा जो लेक है वो आपकी आंध्र प्रदेश में है और कुछ पोर्शन ही सिर्फ तमिलनाडु में है। लेकिन फिर भी तमिलनाडु के वाले कहते हैं कि ये हमारी है, तो आंध्र प्रदेश वाले कहते हैं ये हमारी है, तो इसमें थोड़े से है चांसेस, लेकिन आप उधर दोनों में से जो भी ऑप्शन होगा आपने वो चुनना है। तो इसकी लोकेशन क्या रहती है? आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु स्टेट। फिर साथ में जो इसकी खास बात आती है, अब ये जो पॉइंट है ये भी आपने इसे नोट डाउन कर लीजिए। क्या है ये जो थ्री डे फ्लेमिंगो फेस्टिवल होता है, ये आप कह सकते हो दिसंबर एंडिंग या जनवरी स्टार्टिंग में स्टार्ट होता है। थ्री डे फ्लेमिंगो फेस्टिवल होता है, ये आपका आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। ये इसी लेक पे मनाया जाता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और, अ, it attracts plenty of tourist. आगे जो बात हम करते हैं, आपको मैंने ये बता दिया कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के, अ, बॉर्डर पे आप पा, पा सकते हो इसे। साथ में another most important point, that is fishing village of Pulicat is at south end of the lake, which from which the lake got its name. The Satish Dhawan Space Center is located on the north end of the island. अब जो पुलिकत लेक है वो क्या है, एक, अ, विलेज के किनारे पे है और इसी विलेज से आपका जो चंद्रयान वन था, that is Satish Dhawan space centre ने, अ, जो लॉन्च किया था वो इधर से ही लॉन्च किया गया था, तो इसे आपने नोट डाउन करना है। तो इसकी टाइप क्या आ जाएगी, इसकी टाइप भी आ जाएगी ब्रैकिश वाटर। नेक्स्ट आगे बात करते हैं बोस्तर लेक। बड़े से लोग इसे बोझ तल भी लिखते हैं तो तर भी लिखते हैं, तो दोनों करेक्ट है। बोझ तल, ठीक है, टी ए एल या टी ए आर दोनों सेम है। बोस्तर लेक के लिए जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में वो आता है कि ये किस नाम से जाना जाता है, that it is known as upper lake, और कहां पे है, that it is in the capital city of Madhya Pradesh Bhopal, Bhopal में है ये। साथ में द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो इस लेक के बारे में है, that is the largest artificial lake in Asia. Asia की बात हो रही है, इंडिया की नहीं, एशिया की, ठीक है, एशिया की सबसे लार्जेस्ट कौन सी है, बोस्तर लेक। अगर इंडिया की बात करूं तो इंडिया की भी तो बोस्तर लेक ही होगी, तो एशिया का आपने ध्यान रखना है, एशिया की भी बोस्तर लेक ही है। अनदर मेजर अट्रैक्शन जो है इसमें, that is Van Vihar national park, ठीक है।
आगे बात करते हैं नेक्स्ट अपनी रिवर सरदार सरोवर लेक, जो कहां से है, उसकी लोकेशन आपकी आती है गुजरात से भी निकलती है, राजस्थान से भी निकलती है, महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश। टाइप क्या आ जाती है इसकी, आर्टिफिशियल एंड फ्रेश वाटर। ये जो सरदार सरोवर लेक है ये डैम से बनी है, तो ये आर्टिफिशियल लेक और साथ में फ्रेश वाटर लेक है। ऑब्वियसली बात है जो आपकी मैक्सिमम जो डैम रिवर्स होती हैं, डैम से जो लेक्स बनेंगी तो वो जो होंगी वो फ्रेश वाटर ही कंसिडर की जाएंगी, क्योंकि खारा पानी तो आपको सी से ही मिलेगा ना। तो this lake is made by a dam along the river Narmada. Narmada river के किनारे पे है, ठीक है, उसके डैम से बनाया गया है। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका बनता है, the world's tallest statue, Statue of Unity, ठीक है, Statue of Unity is closer to the lake, इस लेक के पास ही है। मतलब आप कह सकते हो स्टैचू ऑफ लेक कौन सी लेक के पास है, that is Sardar Sarovar lake. तो ये जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है ये किस किन के लिए बना गया है, the first deputy PM of India that is Sardar Vallabh Bhai Patel. अब आपके लिए एक टास्क है, आप सभी ने कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है कि जो ये स्टैचू ऑफ यूनिटी है इसकी हाइट कितनी है, ठीक है, हाईएस्ट तो है, वर्ल्ड का टॉलेस्ट तो है, लेकिन अब आपने इसकी हाइट जिसको नहीं पता, मैं यही कहूंगा कि गूगल पे सर्च करके जरूर याद कीजिए, ये आपको पता होनी चाहिए। आप देख भी सकते हो, ये आपका स्टैचू आ गया और साइड पे आपकी सरदार सरोवर लेक आ गई। नेक्स्ट आपकी आती है लूनर लेक, ठीक है, जिसको लूनर क्रेटर लेक भी बोला जाता है। अब नाम से ही पता चल रहा है ये क्रेटर से बनी गई है। क्रेटर मैंने आपको बताया था वॉल्केनिक इरप्शन से जो बन जाती है। तो ये कहां पे है, that it is in Maharashtra. अब लेक के बारे में जो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, डैट जो पहले माना जाता था, पहले माना जाता था ये क्रेटर के कारण बनी है, लेकिन अब आपको पता है रिसर्च चलती रहती है, रिसर्च चलती रहती है, जितनी देर प्रॉपर नहीं बने, तो अब रिसर्च के अकॉर्डिंग माना जाता है it is produced by impact of either a comet और ऑफ ए एस्ट्रॉइड, या तो कॉमेट या एस्ट्रॉइड की वजह से ये बनी है। तो जैसे कि आप इसकी इमेज भी देख सकते हो, आपको लग भी रहा है थोड़ा सा गेड़ा सा ही बना हुआ है, खड्डा टाइप बना हुआ है, ऊपर से आप इधर से कवरिंग देख सकते हो उसकी, ठीक है, एस्ट्रॉइड या ये कॉमेट के इंपैक्ट से ये बना है। नेक्स्ट आपकी आती है वुलर लेक। वैसे हम जे एंड के की पढ़ चुके हैं, लेकिन मैंने इसमें सोचा आपको थोड़ा सा रिवाइज करा दूं वुलर लेक थी के वुलर लेक के बारे में हमने क्या पढ़ा था। तो जिन्होंने जे एंड के की नहीं देखी हुई, जे एंड के की आप ऊपर आई बटन क्लिक कर लो, उधर से मिल जाएगी। तो जे एंड के की आपको सबसे पहले पता होना चाहिए that it is the largest fresh water lake in India, known as Mahapadmasar. कहां पे है? बंदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में है। और it account for about 60% of total fish production in India. India की 60% फिश जो है इस लेक से ही प्रोड्यूस की जाती है।
फिर हमने डल लेक के बारे में पढ़ा था। डल लेक क्या था? डल लेक के बारे में हमने पढ़ा था it is known as jewel in the crown of Kashmir और श्रीनगर ज्वेल आप कह सकते हो। बाकी भी हमने मनसबल लेक के बारे में पढ़ा था। तो जो वो लेक थी वो मैं वैसे बता चुका हूं, आप उसे प्लीज एक बार देख लीजिए। इधर अगर मैं थोड़ा सा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं इधर बता दिए। अब आगे हम बात करते हैं आपको क्वेश्चन किस तरह के आ चुके हैं, ठीक है। सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है पुलिकत लेक कौन सी स्टेट में है, ठीक है, पुलिकत लेक कौन सी स्टेट में है? तो आपका आंसर क्या होना चाहिए sir? It is in Andhra Pradesh और तमिलनाडु। जो भी ऑप्शन होगा आपने उधर से चुनना है, क्योंकि उधर क्या होगा आपसे एक और इस तरह का ही क्वेश्चन आ सकता है। बड़ी बार आपको ना स्ट्रेट फॉरवर्ड इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं, in which it's this lake is in which state, या आपको आ सकता है find which of the following is incorrect. Incorrect में आपको चार रिवर्स के चार लेक्स के नाम दे देंगे, उनके आगे उनकी जगहों के नाम दे देंगे। तो उधर से आपको पता होना चाहिए कि हर एक लेक कहां पे है। उड़ीसा की मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी आती है चिलिका लेक, केरला की मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी आती है वेम्बनाड लेक, ठीक है। साथ में आपको वो पता होना चाहिए कि लोकटक लेक कहां पे है, that it is in Manipur. और इन्हीं के रिलेटेड बड़ी बार MCQ आए हुए हैं। वुलर लेक हमारी J&K की मोस्ट फेमस चल जाती है। अब आगे हम पढ़ते हैं थोड़े से इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनके डिफरेंट नेम्स क्या हैं। कुछ ऐसी होंगी हमने लेक जो अभी नहीं पढ़ी, क्योंकि आपको पता है India is known as the, आप कह सकते हो कंट्री ऑफ रिवर्स, इधर बड़ी ज्यादा रिवर्स पाई जाती है। तो सभी रिवर्स आप पढ़ोगे तो आपको सब कुछ याद नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें से दो या तीन MCQ ही आने के चांसेस हैं। तो इसलिए मैंने आपको मेन पॉइंट्स बता देता हूं इधर, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। That Wular lake is one of the biggest fresh water lake, आपको ये पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश की जो अप्पर लेक है, हमने पढ़ा मध्य प्रदेश की एक लेक थी जिसका नाम अप्पर लेक दिया था, तो वो कौन सी लेक थी? That is Bhojtal lake या बोझतल, ठीक है, बोझ तल बोलो या तर बोलो, ये मध्य प्रदेश की एक लेक थी जिसे अप्पर लेक के नाम से जाना जाता है। Is the largest artificial lake in Asia, ठीक है, artificial that is man made, man made आपकी कौन सी है? बोझतल। नेक्स्ट आपकी आती है लार्जेस्ट सेलाइन वाटर या सॉल्ट वाटर लेक आपकी आती है चिलिका लेक जो ओडिशा में है। नेक्स्ट आपकी आती है Vembanad lake, the longest lake in India जो केरला में है। Cholamu lake in Sikkim is the highest lake in India, highest की अगर बात की जाए वो सिक्किम में है, that is Cholamu lake, ठीक है, इसके डिफरेंट डिफरेंट नेम भी है। बाकी हम बात करें, अभी हमने पढ़ा लूनर लेक के बारे में, that it is made up, पहले माना जाता था कि ये क्रेटर से बनी है, लेकिन अब माना जाता है कि ये कॉमेट्स या आप कह सकते हो एस्ट्रॉइड के इंपैक्ट से बनी है। नेक्स्ट जो बात की जाती है लूनर लेक के बारे में, that it is notified national geo heritage monument, तो ये भी आप नोट डाउन कर लो। लार्जेस्ट लेक इन इंडिया, लेकिन कौन सी? मैन मेड। अगर मैन मेड की बात करते हैं, it is a dam, that is Govind Vallabh Pant Sagar, Rihand dam भी बोला जाता है इसे, तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। फिर साथ में सिटी ऑफ लेक्स किसे बोला जाता है इंडिया में? That is Bhopal. Bhopal को सिटी ऑफ लेक्स बोला जाता है। लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक अभी हम ऊपर पढ़ चुके हैं, अप्पर लेक या बोस्टर लेक बोल लीजिए, जो भोपाल में है। केरला में, ठीक है, सस्थमन कोटा लेक है जिसे हम क्वीन ऑफ लेक्स बोलते हैं, इसे भी आप नोट डाउन कर लो क्योंकि ये कोई अराउंड मैं देख रहा था 2014 के एग्जाम में आ चुका हुआ है एक एग्जाम में। बाद में था रूपकुंड लेक, ठीक है, इसे किस नाम से जाना जाता है? दैट इज स्केल्टन लेक या आप मिस्ट्री लेक बोल सकते हो। इसे अगर आपको याद करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, आप कह सकते हैं रूप तेरा मस्ताना, तो रूप उसका कैसा है? स्केल्टन जैसा है, ठीक है, तो याद हो जाती है ऐसे, कुछ आपको ऐसे याद करना पड़ता है। तो आगे आपका lake district of India, lake district of India कौन सी है? दैट इज नैनीताल लेक। और जो एक और इंपॉर्टेंट लेक थी उसके बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं थी, बस उसके बारे में यही पूछा गया हुआ है कि वो कौन सी स्टेट में है, that is Kolleru lake. Kolleru lake is in Andhra Pradesh. तो यही थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको पता होने चाहिए। ये रिवर्स थी, रिवर्स के बाद हमने लेक्स के बारे में पढ़ लिया, तो इसके बाद से कुछ नहीं आने वाला, यही आपको पढ़ना है। मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डाल दिए हैं। यूपीएससी के एग्जाम में भी जिस तरह के क्वेश्चन आए हैं वो मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में डाल दिए। होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक बटन को दबाना ना भूलें, आप शेयर करना ना भूलें, दोस्तों तक पहुंचाना ना भूलें। तो गाइस आज के लिए इतना ही, तो आज के लिए गुड बाय, टाटा, शुभ रात्रि।